हर महीने अपना राशिफल देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को क्लिक करना ना भूलें।
आने वाले कल के विषय में कौन नहीं सोचता है और भविष्य को लेकर कौन उम्मीद और शंकाओं से भरा नहीं रहता है। वैदिक ज्योतिष इन्हीं पहेलियों और शंकाओं को सुलझाने का एक साधन है। नमस्कार दोस्तों, मैं hemant barua एक बार फिर से आप सभी का PlanetsnHouses चैनल में स्वागत करता हूं। आज की इस वीडियो में हम ज्योतिषीय दृष्टिकोण से जानेंगे कि फरवरी का महीना वृश्चिक राशि वालों के लिए कैसा रहने वाला है और हम बात करेंगे भाग्य, जॉब, बिजनेस, वैवाहिक जीवन, प्रेम संबंध, शिक्षा, संतान और स्वास्थ्य के दृष्टिकोण से समय आपके लिए कैसा रहेगा। हम इस वीडियो में ग्रह गोचर के बारे में बहुत ज़्यादा बात नहीं करेंगे, परंतु इनका जो भी संभावित प्रभाव आपके ऊपर रहेगा उसके बारे में हम बात अवश्य करेंगे। और यदि आपको ये वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ इसे लाइक करें और मेरी सभी नए दोस्तों से ये विनती है कि कृपया चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को क्लिक करना ना भूलें, क्योंकि इसी की वजह से आपको मेरे सभी नए वीडियोस का तुरंत नोटिफिकेशन मिलेगा। तो आइए वीडियो को आगे बढ़ाते हैं। चलिए भाग्य से शुरुआत करते हैं। भाग्य के दृष्टिकोण से यदि ग्रह गोचरी अवस्था को देखा जाए तो आपके भाग्य स्थान पर बुध, शनि, मंगल का प्रभाव रहने वाला है। ये पारिवारिक सुख सुविधाओं के प्रति आपसे अतिरिक्त प्रयत्न करवा सकता है और पारिवारिक सुख सुविधाओं को पूरा करने के लिए हो सकता है कि खर्चों की भी अधिकता रहे। फरवरी के महीने में आप अपना भाग्य बदलने के लिए अतिरिक्त प्रयास भी कर सकते हैं और यह भी संभावना है कि जो आप एफर्ट करेंगे, जो आप प्रयास करेंगे, हो सकता है कि उनमें शुरुआत में आपको थोड़ी सी निराशा का अनुभव हो। तो सुनने में तो ये बातें बड़ी नेगेटिव लग रही हैं, परंतु मेरी जो सलाह है वह आपसे यही है कि आप सिर्फ अपने लक्ष्य पे नज़र रखें, अपने जो एफर्ट्स हैं उन्हें जारी रखें, क्योंकि कर्म की अधिकता तो भले ही आपके साथ बनी रहेगी, परंतु ये साथ में एक अच्छी खबर है कि साथ में सडन धन लाभ, आकस्मिक लाभ के भी योग बना रहा है। तो शिक्षा के क्षेत्र में और शिक्षा के क्षेत्र में जो स्टूडेंट्स हैं उन्हें तो मेहनत तो करनी ही होगी, परंतु भाग्य भी इसमें आपका साथ देगा। तो जो आपकी मेहनत है उसके आपको अनुकूल परिणाम ही मिलेंगे और ये साथ में विदेश में उच्च शिक्षा का योग भी बना रहा है। जॉब, बिजनेस, वैवाहिक जीवन, प्रेम संबंध, शिक्षा, संतान और स्वास्थ्य के बारे में हम आगे चलकर विस्तार से बात करने वाले हैं, तो इसलिए वीडियो में अंत तक अवश्य बने रहें। भाग्य की बात करने के बाद अब हम बात करते हैं आपके कार्य क्षेत्र के बारे में। दोस्तों, यदि कार्य क्षेत्र की दृष्टि से ग्रह गोचरी अवस्था को देखा जाए तो जैसा मैं पहले ही आपको बता चुका हूं कि कार्य क्षेत्र में थोड़ी सी एफर्ट्स की अधिकता रह सकती है और इसके साथ हो सकता है कि आपको थोड़ी सी निराशा का सामना भी करना पड़े, परंतु जैसा मैंने पहले आपसे कहा है कि आप पूरी एकाग्रता के साथ अपने कार्य क्षेत्र में अपने एफर्ट जारी रखें, आगे चलकर आपको इसके शुभ परिणाम अवश्य मिलेंगे। आपके कर्म स्थान की जो स्वामी हैं वह सूर्यदेव हैं, जो शनि के प्रभाव में हैं और फरवरी, पूरे फरवरी माह में यह शनि के प्रभाव में ही रहने वाले हैं। तो इसलिए हो सकता है कि आपको जो जितना आप एफर्ट कर रहे हैं तो उसके जो रिजल्ट हैं कम मिलें या ना भी मिलें, तो हो सकता है कि थोड़ी विलंब के साथ आपको मिले, परंतु आपको निराश नहीं होना है। अपने प्रयास आपको ऐसे ही बना के रखने हैं। सूर्य और जो शनि है इनमें आपस में थोड़ा सा शत्रु भाव है, तो इसलिए जो रिज़ल्ट हैं उतने ज़्यादा नहीं मिल पाते हैं। और जो जातक जॉब ढूंढने के लिए काफ़ी लंबे समय से प्रयास कर रहे हैं तो उन्हें भी थोड़ा सा हो सकता है कि निराशा का सामना करना पड़े। और ये जो गोचर है ये व्यक्ति को कंफर्ट जोन से बाहर निकालता है, व्यक्ति को अधिक कार्य की तरफ मोटिवेट करता है। तो इसलिए कार्य तो आपको करना ही है, तो क्यों ना हम उसके अंदर पूरी नियत के साथ अपना कंट्रीब्यूशन दें, क्योंकि नियत से किए हुए कार्य का शनिदेव भरपूर फल देते हैं। तो इसलिए अपना जो मनोबल है वह बनाए रखें। कार्य क्षेत्र से व्यापार की तरफ चलते हैं। अगर बिजनेस के नज़रिए से देखें तो आपके सप्तम भाव के स्वामी शुक्र हैं, जो बृहस्पति की मीन राशि से पंचम भाव से गोचर कर रहे हैं। इसलिए अगर आपको व्यापार के क्षेत्र में लाभ और सफलता दोनों निश्चित करनी है तो सबसे पहले तो आपको भाग्य पर निर्भर रहना छोड़ना होगा। आप सिर्फ अपने कर्मों पर ध्यान दें। आपका जो एक्शन प्लान है, जो आपकी रणनीति है बिजनेस में, वह सही होनी चाहिए और उसी के ऊपर आप अच्छे से फोकस करें। और ये जो महीना है आपको बिजनेस में बहुत बिजी रखने वाला है और इसकी वजह से हो सकता है कि परिवार में आप समय कम दे पाएँ और साथ में ये जो माह है आपको मानसिक और शा, दो, शारीरिक दोनों तरह की थकावट दे सकता है। तो मैं आपसे इतना ही बोलूँगा कि आप अपनी पर्सनल लाइफ में, फैमिली लाइफ में और बिजनेस में बैलेंस अवश्य बनाएं। समय जो आपके लिए है वह थोड़ा सा एफर्ट भरा रहेगा, परंतु समय कुल मिलाकर आपके लिए शुभ रहेगा। आइए अब बिजनेस से वैवाहिक जीवन की तरफ चलते हैं। दोस्तों, यदि वैवाहिक जीवन के नज़रिए से फरवरी का महीना देखें तो ये आपके लिए मिला जुला रहने वाला है। पारिवारिक कहा सुनी अथवा मतभेद की वजह से आपके और आपके जीवन साथी के बीच में थोड़ी सी जो तालमेल की कमी रह सकती है। और आपके सप्तम भाव में कि जो स्वामी हैं वह शुक्र हैं, जो पंचम भाव से बृहस्पति की राशि में गोचर कर रहे हैं, परंतु शनि और मंगल का जो प्रभाव है वह भी पंचम भाव पर रहेगा। तो इसका परिणाम यह हो सकता है कि परिवार के जो बुजुर्ग हैं उनके साथ भी आपके वैचारिक मतभेद पैदा हो जाएं। तो आपसे मैं इतना ही बोलूँगा कि जो सूर्य हैं वह आत्मा के कारक हैं और जो शनि की राशि से चतुर्थ भाव से गोचर कर रहे हैं, तो थोड़ा सा ये कॉन्फ्लिक्ट्स देते हैं इस तरह के। आप अपने बुजुर्गों को यथा उचित सम्मान दें, अपनी वाणी पर संयम रखें। यदि किसी भी तरह का वैचारिक मतभेद है तो उसे बैठ के प्रेम पूर्वक सुलझाने का प्रयास करें। आखिर वह आपके माता पिता हैं, तो इसलिए अशांत मन से आप बात ना करें और अपने शब्दों का भी आप अच्छे से ख्याल रखें। और इसी तरीके से आप पारिवारिक आनंद और जो शांति की पुनः स्थापना कर पाएंगे। तो इसलिए मैं आपसे बोलूँगा कि यदि किसी भी तरह का अवरोध या पारिवारिक मतभेद पैदा होता है तो उसे शांत मन से ही सुलझाने का प्रयास करें। प्रेम संबंध के दृष्टिकोण से समय आपके लिए शुभ रहने वाला है। आप और आपके पार्टनर के बीच में अंडरस्टैंडिंग का लेवल काफ़ी इम्प्रूव होने वाला है और आप अपना काफ़ी समय अपने प्रेम के प्रति भी समर्पित करेंगे। ये माह आपको काफ़ी एक्सप्रेसिव रखने वाला है, मतलब कि आप अपनी भावनाओं का अच्छे से प्रदर्शन भी करेंगे। परंतु आपको मैंने जैसा पहले कहा है कि थोड़ा सा आप अपनी वाणी के ऊपर और अपने शब्दों के ऊपर थोड़ा सा कंट्रोल रखें, क्योंकि कुछ पारिवारिक जो समस्याएं हैं उनकी वजह से आपके मन में थोड़ा सा आक्रोश रह सकता है, तो जिसका असर आपके प्रेम संबंध तक आ सकता है। तो इस बात का विशेष ख्याल रखें। आइए शिक्षा के बारे में बात करते हैं। शनि की दृष्टि आपके पंचम भाव पर है और साथ में मंगल भी पंचम भाव में देख रहे हैं, इसलिए आपको शिक्षा के विषय में अत्यधिक अनुशासन का पालन करना होगा और इसकी ज़रूरत भी है। आपको अपनी एकाग्रता पर ध्यान देना होगा, क्योंकि फरवरी के महीने में कुछ बातों की वजह से आपका जो ध्यान है वह भटक सकता है, तो इसलिए अपनी एकाग्रता बनाए रखें। और इसका जो मूल कारण है वह पारिवारिक समस्याएं भी हो सकती हैं, तो इसलिए मैंने आपसे कहा कि कंसंट्रेशन के ऊपर आप विशेष रूप से ध्यान दें और आप अपने एजुकेशन में, अपनी शिक्षा के अंदर थोड़ा सा टाइम का अच्छे से मैनेजमेंट करें, उचित समय प्रबंधन करें। ऐसा करने से भविष्य में यदि आपको कोई छोटी मोटी समस्याओं का सामना करना पड़ता है तो उसकी वजह से जो भी नुकसान शिक्षा में होगा आप उसका ईज़िली पूर्ति कर पाएंगे। तो ऐसे छात्र जो मेडिकल, इंजीनियरिंग और कॉमर्स के क्षेत्र से जुड़े हुए हैं वह इस तरह विशेष रूप से ध्यान दें। समय आपके लिए आगे शुभ रहने वाला है। संतान के परिप्रेक्ष्य में फरवरी का महीना थोड़ा सा आपको गंभीर निर्णय लेने के लिए बाध्य कर सकता है। आप अपनी संतान के प्रति कुछ अनुशासन संबंधित समस्याएं फेस कर सकते हैं और हो सकता है कि आप उन्हें अनुशासन संबंधित ज्ञान देने के लिए थोड़ा सा आतुर भी रहें। परंतु मेरी आपको एक सलाह है कि कोई भी चीज़ जो है वह बच्चों के ऊपर इम्पोज ना करें। उनके साथ आप प्यार पूर्वक बात करें, मित्रतापूर्ण अपना व्यवहार रखें और उन्हें व्यवहार के प्रति ज़रूरतों को समझाएं, क्योंकि जो मंगल का गोचर है या कहें कि मंगल की जो दृष्टि है वह आपके पंचम भाव पर है, जो आपके मन को और आपकी वाणी को थोड़ा सा क्रोधित रख सकती है। तो आप जाएंगे तो बात को समझाने के लिए, परंतु आप अपना प्रभाव छोड़ नहीं पाएंगे और जिसकी वजह से आपको बाद में और फ्रस्ट्रेशन हो सकती है। तो मैं आपसे इतना ही बोलूँगा कि मन को आप शांत रखें और अभिभावक की तरह दबाव डालने की कोशिश ना करें, बल्कि एक मित्र की तरह सलाह देने का प्रयास करें। आप देखेंगे कि जो परिणाम है वह आपकी इच्छा के अनुकूल होंगे। स्वास्थ्य की नज़रिए से यदि ग्रह गोचर की अवस्थाओं पर नज़र डाली जाए तो हम पाएंगे कि जो फरवरी का महीना है ये पेट संबंधित समस्याएं और आपको पीड़ा दे सकता है। तो छठे भाव के जो स्वामी हैं वह मंगल द्वितीय भाव से गोचर कर रहे हैं, तो जिसके परिणाम स्वरूप यह वृश्चिक राशि वाले जो जातक हैं, पहली चीज़ तो उन्हें आंखों में जलन दे सकता है, थकान का अनुभव करा सकता है। इसलिए पहले तो सबसे आप नींद पूरी लें और जो मोबाइल और लैपटॉप का सिर्फ उतना ही इस्तेमाल करें जितनी ज़रूरत हो। और जैसे मैंने पहले कहा कि पेट संबंधित समस्याएं दे सकता है, तो इसके लिए जो बाहर का खाना है, जंक फूड है, तला हुआ जो भुना हुआ खाना है, उससे परहेज रहे, सिंपल और साधारण भोजन करें और अपने स्वास्थ्य का अच्छे से ख्याल रखें। तो दोस्तों ये था वृश्चिक राशि वाले जातकों के लिए फरवरी 2020 का राशिफल। और यदि आपको अपनी राशि के बारे में सटीक फलादेश जानना है तो आप मेरी वेबसाइट www.planetsnhouses.com पर कंसल्टेशन बुक कर सकते हैं या स्क्रीन पर दिखाए गए नंबर पर कॉल करके भी आप कंसल्टेशन बुक कर सकते हैं। और यदि आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ इसे लाइक अवश्य करें और शेयर भी करें और कमेंट बॉक्स में मुझे बताएं कि आपको ये वीडियो कैसा लगा। आप हमेशा स्वस्थ रहें, खुश रहें और इन्हीं मंगल कामनाओं के साथ मैं आपसे अनुमति चाहूँगा। जल्दी मिलते हैं एक और नए वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।